जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. आज बात समाज में कुछ सकारात्मक बदलाव लाने वालों की। शिक्षा ग्रहण करने के दौरान जहां युवा सामान्यतः
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
अपनी पढ़ाई और घर के कार्यों में हाथ बटाने तक ही सीमित रह जाते हैं, वहीं श्रीगंगानगर के सादुलशहर में ये तीन होनहार न सिर्फ अपना नाम ऊंचा कर रहे हैं बल्कि कस्बे में बेहतर शिक्षा का माहौल पैदा करने की कवायद में जुटे हैं। आपने कवि भूषण की ये पंक्तियां सुनी होंगी, सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। और ऐसी ही सूरत बदलने की कोशिश कर रहे हैं ये तीन होनहार युवक। एम ए बी एस सी की पढ़ाई कर चुके युवा करीब 140 बच्चों को नियमित रूप से शिक्षा देने का काम कर रहे हैं। ये सिलसिला पिछले करीब छह माह से लगातार चल रहा है। युवाओं के इस सकारात्मक प्रयास की न सिर्फ कस्बे में बल्कि दूर दराज के क्षेत्रों में भी प्रशंसा हो रही है। नागरिक जब शिक्षित और जागरूक होगा तो स्वतः ही देश और समाज तरक्की के पथ पर अग्रसर होता है। इसी धारणा के अनुरूप अपने कस्बे को विशेष बनाने के लिए श्री गंगानगर सादुलशहर के तीन युवाओं ने ठान ली है। कस्बे की धानक धर्मशाला में पिछले कई महीनों से एक शिक्षा केंद्र लगता है, जिनमें असहाय और गरीब परिवार के बच्चे पढ़ने आते हैं और इन बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। कस्बे के ही कुछ जागरूक युवाओं ने इसकी शुरुआत की है और इन लोगों ने स्वयं के संसाधनों द्वारा गरीब परिवार के बच्चों में शिक्षा के अलग जगाने का संकल्प लेकर ये प्रयास शुरू किया है। शिक्षा केंद्र में कस्बे के विभिन्न स्कूलों के बच्चों को स्कूल टाइम के बाद रोजाना दो से तीन घंटे की शिक्षा दी जाती है। केंद्र चलाने वाले अध्यापक श्यामलाल के अनुसार उन्होंने अपने जीवन काल में ऐसे बच्चों को देखा है जिनके माता-पिता नहीं हैं या वे गरीबी के कारण पढ़ नहीं पाते या उन्हें स्कूल से निकाल दिया जाता है। उन्हीं बच्चों को शिक्षित करने के लिए उन्हें दिमाग में एक प्रेरणा आई और उन्होंने यह केंद्र शुरू किया। जगह के लिए उन्होंने वार्ड में बनी धानक धर्मशाला के खाली कमरों को चुना और इन कमरों की साफ सफाई की, गेट ठीक करवाया और बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया। वहीं रमनदीप खंडा के अनुसार शुरुआत में यहाँ 30 बच्चे आते थे, अब इनकी संख्या 120 तक पहुंच गई है। इसके लिए उनसे कोई भी पैसा नहीं लिया जाता है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।